दोस्तों, सोडा पानी पीने के फायदे या लाभ कई हैं। गर्मियों के मौसम में सोडा पानी पीना हमारी सेहत के लिए बेहद फायदेमंद माना जाता है। चिलचिलाती धूप और प्यास बुझाने के लिए अक्सर लोग सोडा पानी पीना पसंद करते हैं। पानी जैसा दिखने वाले इस Soda Water के ढेरों फायदे होते हैं। यह पीने में काफ़ी स्वादिष्ट होता है, लेकिन Soda Water का अत्यधिक सेवन करने से कई बड़े स्वास्थ्य संबंधी नुकसान भी हो सकते हैं। इसीलिए इसका उचित मात्रा में ही उपयोग किया जाना चाहिए, जिससे कि हम इससे होने वाले खतरे से बचे रह सके। दोस्तों, यदि आप भी सोडा पानी का उपयोग करते हैं तो इसके लाभ के बारे में जानने के इच्छुक ज़रूर होंगे। तो चलिए दोस्तों, एक एक करके इसके सभी बेनिफिट्स को जान लेते हैं। सोडा पानी पीने से हमारे हृदय का स्वास्थ्य बेहतर रहता है। एक अध्ययन के अनुसार इसमें सोडियम की मात्रा पाई जाती है, जो हमारे शरीर में कोलेस्ट्रॉल एवं लिपोप्रोटीन के स्तर को नियंत्रित रखने का कार्य करते हैं। यह हमारे हृदय की धमनियों को सुचारू रूप से चलाने का कार्य करते हैं, जिससे हार्ट अटैक एवं स्ट्रोक के खतरे को भी कम किया जा सकता है। नंबर वन, सोडा पानी के सेवन से हमारी पाचन क्रिया में सुधार होता है। एक शोध के अनुसार सोडा पानी पीने से हमारा पाचन तंत्र सकारात्मक रूप से प्रभावित होता है, जिससे हम पेट संबंधी समस्याओं जैसे कब्ज, अपच या गैस से आसानी से छुटकारा पाया जा सकता है। नंबर टू, सोडा पानी के नियमित सेवन से हम मोटापे की समस्या से बचे रह सकते हैं। Soda Water को एक नॉन कैलोरिक पेय पदार्थ के रूप में भी जाना जाता है, जो वजन घटाने में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। डाइटिंग कर रहे लोगों के लिए सोडा पानी एक बेहतर विकल्प हो सकता है। नंबर थ्री, सोडा पानी पीने से गले की निगलने की क्षमता में सुधार आता है। अक्सर हम में से कई लोगों को किसी भी खाद्य या पेय पदार्थ को निगलने में तकलीफ महसूस होती है, जिससे उन्हें काफ़ी तकलीफों का सामना करना पड़ जाता है। एक शोध के अनुसार पानी के मुकाबले Soda Water को निगलने में आसानी होती है। Soda Water हमारे गले की मांसपेशियों को सक्रिय करने में मदद करता है, जिससे हमारे गले की निगलने की क्षमता सकारात्मक रूप से प्रभावित होती है। नंबर फोर, सोडा पानी के सेवन से हमारा पेट भरा हुआ महसूस होता है, जिससे हमें कम भूख लगती है। इसमें कार्बन डाइऑक्साइड मौजूद होता है, जो हमारे पेट को तृप्ति का अनुभव करता है। सोडा पानी को पीने से हम एनर्जेटिक एवं फ्रेश महसूस करते हैं, जिससे हम सारा दिन फिट रह सकते हैं। और दोस्तों, अब साथ ही हम सोडा पानी पीने के नुकसान भी जान लेते हैं। नंबर वन, सोडा पानी के अत्यधिक सेवन से मधुमेह जैसी बीमारी का खतरा बढ़ जाता है। इसमें बहुत अधिक मात्रा में शर्करा पाई जाती है, जो हमारे रक्त में शुगर की मात्रा को बढ़ाने का कारण बन सकती है।
नंबर टू, सोडा पानी के लगातार सेवन से हमारे दांतों में सडन की समस्या होने के साथ साथ कई प्रकार की स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं भी उत्पन्न हो सकती हैं। इसमें टॉक्सिक केमिकल बिस्फेनॉल पाया जाता है, जो इन सभी समस्याओं के लिए जिम्मेदार हो सकता है। नंबर थ्री, सोडा पानी के अत्यधिक सेवन से हमारी किडनी की कार्यक्षमता में कमी आती है। इसकी अधिक मात्रा से हमारी किडनी पर नकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है। नंबर फोर, सोडा पानी का अधिक मात्रा में सेवन करने से हमारी हड्डियां कमज़ोर हो सकती हैं। इसमें फॉस्फोरिक एसिड पाया जाता है, जो हमारी हड्डियों में कैल्शियम की मात्रा को कम कर देता है, जिसके कारण हमारी हड्डियां विकसित नहीं हो पाती एवं कमज़ोर हो जाती हैं। नंबर फाइव, प्रतिदिन सोडा पानी पीने से हमारे मेटाबॉलिज्म में परिवर्तन होता है, जिससे हमें वज़न कम करने में काफ़ी कठिनाई का सामना करना पड़ सकता है। नंबर सिक्स, पहले से हृदय संबंधी परेशानियों का सामना कर रहे लोगों के लिए सोडा पानी पीना हानिकारक साबित हो सकता है। इसके अत्यधिक सेवन से हृदय संबंधी रोगों की संभावनाएं बढ़ जाती हैं। नंबर सेवन, सोडा पानी का ज़रूरत से ज़्यादा सेवन करने से श्वास संबंधी समस्याओं का खतरा बढ़ सकता है। यह हमारी श्वसन तंत्र को प्रभावित कर सकता है, जिससे अस्थमा जैसी बीमारी का खतरा बढ़ सकता है। और लास्ट है नंबर एट, अधिक मात्रा में सोडा पानी पीने से हमारा लिवर बुरी तरह प्रभावित हो सकता है। यह हमारे लिवर के लिए अल्कोहल जितना ही नुकसानदेह हो सकता है। इसमें फैटी लिवर एसिड पाया जाता है, जो बेहद खतरनाक होता है। तो दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि इस वीडियो से आपको अच्छी जानकारी मिली होगी। तो फ्रेंड्स, वीडियो देखने के लिए और अपना कीमती समय देने के लिए धन्यवाद। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को अन्य लोगों के साथ भी ज़रूर शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.